किसान वाणी कार्यक्रम में हमारे जो प्रगतिशील किसान भैया आत हैं, बहुत लंबे समय से किसानी कर रहे हैं, तो अपने अनुभव अपने संगे साझा करत हैं। ऐसा ही प्रगतिशील किसान धनीराम गुप्ता, ग्राम केवलारी, तहसील केसली से आज अपने बीच उपस्थित हैं। जयराम जी गुप्ता जी।
जयराम जी की सभी किसान भाइयों को।
गुप्ता जी, किसानी में आपने कछु नौ काम करो है, एफपीओ। तो जो एफपीओ का कहा हो?
एफपीओ किसान उत्पादक संगठन, ऐसे किसानों का संगठन जो कुछ वस्तुओं का उत्पादन करते हैं, वो एफपीओ के अंदर संगठित होकर के और एफपीओ का निर्माण करते हैं।
तो ये जो आपको संगठन कहा किसान उत्पादक संगठन, ये में अपन कौन सी चीज को उत्पादन करें जा अपन बाद में समझें। मानो पहले जो संगठन बनाओ कैसे जे है और ऐसे हमारे किसान भैया को कैसे लाभ मिले।
किसान उत्पादक संगठन है, ये जो संगठन है ये एसएफएसी से जुड़ा हुआ है। एसएफएसी एक संस्था है, गवर्नमेंट की संस्था है, जो किसानों के लिए एफपीओ बनाने का काम करती है।
हम्म। मैंने एसएफएसी एक ऑफिस कहाँ कहा हो?
इस, इसका हेड ऑफिस यहाँ मध्य प्रदेश में भोपाल में है।
सागर में? और सागर में?
सागर में नहीं है, भोपाल से ही ये संचालित होती हैं, इसके माध्यम से संस्थाएं।
तो तो अपन शुरुआत अगर करें एफपीओ बनावे की, किसान उत्पादक संगठन बनावे की, तो शुरुआत कितने से करें हमारे किसान भैया? का विचार बनाए कि एक शुरुआत करें?
किसान भाई इफको है, एसएफएसी है और जो अन्य शासकीय ऐसी संस्थाएं हैं जो एफपीओ के निर्माण का काम करती हैं, पहले उनसे संपर्क करें। एक तहसील में दो एफपीओ संचालित हो पाएंगी। अगर उस तहसील में एफपीओ नहीं है जो शासन से अनुदानित है, तो फिर किसान भाई अपने क्षेत्र में इस तरह का किसान उत्पादक संगठन बनाने के लिए इन एजेंसियों से संपर्क कर सकती हैं।
एफपीओ बनावे के लाने कम से कम कितने किसानों को जोड़ने का, कम से कम?
कम से कम 300 किसान होना चाहिए।
और अंश राशि उनकी कितनी रहे है?
देखिए, अंश राशि एक किसान न्यूनतम सौ रुपये से सदस्यता ले सकता है।
हम्म।
उसको 10 अंश मिलेंगे, 10 शेयर मिलेंगे। अधिकतम एक हजार रुपये शेयर राशि जमा करके वो 100 शेयर प्राप्त कर सकता है। और जब कंपनी को लाभ होगा तो जितने वो शेयर खरीदेगा एफपीओ से, उसका लाभांश उसके खाते में जाएगा।
हम्म। बिल्कुल ठीक है। माने जा बात कहा है कि जैसे अपन ने किसान उत्पादक संगठन बना लो, 300 किसान जुड़ गए अपने से, तो कम से कम कितनी राशि अपने उत्पादक संगठन में भाव चाहिए जो उनको मान्य कर है
जी, कम से कम 300 होना चाहिए और 3 लाख रुपए की राशि जो एक खाता होता है एफपीओ का, उसमें जमा होना चाहिए।
एकत्रित।
जब शासन के पास में ये आंकड़ा पहुंच जाएगा कि 3 लाख रुपए जमा हो गए हैं, तो फिर इक्विटी ग्रांट यानी गवर्नमेंट जो है फिर उस एफपीओ को देना शुरू करती है।
जा तो बात आ गई कि तीन लाख रुपया कम से कम एक संगठन में भाव जे तीन सौ किसान कम से कम चाहने का है। और गुप्ता जी अब अपन ने संगठन बन गो अपनो।
जी।
ये संगठन में कौन कौन से लाभ हमारे किसान भैया ने ले सकत हैं और कौन कौन से किसानों को लाभ दो जा सकत है बाहरी किसानों को?
चूंकि इसमें एक आई तहसील है, एक तहसील के लिए जो एक एफपीओ बनता है उसमें उस तहसील के समस्त किसान जुड़ सकती हैं। कम से कम तीन सौ होना चाहिए, अधिकतम तीस हजार भी हो सकती है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल ठीक।
और अब देखिए लाभ की जहां तक बात है तो अभी किसानों की जो समस्या है अच्छे बीज की, खाद की और फिर उत्पाद रासायनिक दवाइयों की और फिर उत्पादन के बाद विक्रय की, और ये चारों समस्याओं का निदान एफपीओ के माध्यम से बड़े अच्छे तरीके से हो जाता है।
खाद की, रासायनिक दवाइयों की,
हर एफपीओ की कीटनाशक, खाद और बीज की दुकान होती है, शासन के माध्यम से खोली जाती है। दुकान का संचालन होगा, शासन की तरफ से एक सीईओ यानी जिसको मुख्य कार्यपालन अधिकारी कहते हैं वो मिलता है, एक अकाउंटेंट मिलता है, पूरे संसाधन मिलते हैं, कंप्यूटर, प्रिंटर, फर्नीचर, अलमारी, सारी चीजें शासन के द्वारा एफपीओ को मुहैया कराई जाती हैं।
हम्म हम्म।
वहां पर किसान आकर के एफपीओ की जुड़ी हुई योजनाओं को ले लेता है।
माने जा बात कहा है कि जैसे अब बीज की बात करें अपन अपन रासायनिक दवाई की बात करें, अपन खाद की बात करें, तो खाद जोन अपने पास आ है और रासायनिक दवाइयां जोन अपने पास आ है, तो जोन किसान भैया हरे अपने ते सदस्य बने हैं उनको ही कम से कम दामों पे दवाई उपलब्ध करी जाए और कम से कम दामों पे खाद भी उपलब्ध करवाई जाए और दूसरे किसान भी को लाभ ले सकते हैं जो सदस्य नहीं है।
जी। बिल्कुल जी, बिल्कुल। जी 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 जी। बिल्कुल। जो नहीं है वो तत्काल पचास रुपए सौ रुपए की रसीद कटवा करके सदस्य बन सकते हैं और लाभ ले सकते हैं। और अगर वो दुकान पर आएंगे तो ऐसा नहीं है कि उनको किसी लाभ से वंचित कर दिया जाए, उनको समझाया जाएगा कि भाई ये तो हम लाभ दे ही रहे हैं, आप सदस्य नहीं है फिर भी दे रहे हैं, और आप सदस्य हो जाएंगे तो आपको और ज्यादा लाभ मिल जाएंगे, आपके बच्चों को रोजगार मिलेगा।
हम्म।
इसमें क्या है सर, बहुत सी ऐसी योजनाएं हैं कि हम किसी वैज्ञानिकों से, किसी विभाग के अधिकारियों से संपर्क करके किसानों के बीच में उनका प्रशिक्षण करवाते हैं। जैसे आज मृदा दिवस है तो मृदा दिवस के उपलक्ष्य में हम किसानों को मिट्टी परीक्षण की बात करते हैं।
हम्म।
तो ये तमाम चीजें हम किसानों को समय समय पर प्रशिक्षण क्षेत्र में दिलवा करके और उनको जागरूक बनाते हैं। खाद की जो समस्या है, रासायनिक खाद की तो है, लेकिन हमारा सुझाव है कि हम जैविक खाद, हम खुद अपना खाद बनाएं और एफपीओ के माध्यम से किसान भाई जुड़कर एक पूरे विश्व को अपना मार्केट बना सकते। हमारा एफपीओ जो है वो बाजार से जुड़ा हुआ है, विश्व के दूसरे क्षेत्रों से भी जुड़ा हुआ है। डायरेक्ट ऑनलाइन हमें लिंक मिल जाती है कि हमें कहाँ कहाँ कितना सामान चाहिए और वो हम किसान भाइयों से खरीद करके उन एजेंसियों तक पहुंचा सकते हैं। तो किसान को अच्छे दाम पर उनकी फसल विक्रय का भी हम एक ऑप्शन तैयार करते हैं।
माने एक बहुत उम्दा माध्यम तैयार हो सकत है कि अपन जोन देखें अपन समय समय पे बहुत सारे जीन्स हो गई, अनाज हो गए, इनके दाम बहुत कम हो जाते हैं, तो कहाँ दाम अच्छे हैं उते अपन भेज सकते हैं और बा एफपीओ के माध्यम से भेज हैं, सरकार भी उमें जुड़ी है, सहयोग कर रही, जुड़ी है, तो निश्चित है कि धोखा भी नहीं हो पाए कहूँ।
सहयोग करती है। बिल्कुल जी। कोई भी उद्योग, जैसे हम डेयरी उद्योग स्थापित कर रहे हैं, तो डेयरी उद्योग में 40 परसेंट जो है अनुदान शासन से मिलेगा, 60 परसेंट हमको भरना पड़ेगा, 40 परसेंट गवर्नमेंट भरेगी। जो हमारा एक बहुत प्रभावी कार्यक्रम जो प्रधानमंत्री जी का चल रहा है मिलेट पर, यानी श्री अन्न पर, तो हम उसकी यूनिट डाल रहे हैं। तो ये जो पोषक आटा हम अन्य व्यक्तियों को उपलब्ध कराएँगे, हम अपने किसानों से खरीदेंगे, उनको प्रोत्साहित करेंगे बोने के लिए और हम अन्य लोगों को उपलब्ध कराएँगे। तो हम कुछ समय में केसली क्षेत्र में एक बड़ा रोजगार एफपीओ के माध्यम से युवाओं को देने वाले।
मतलब श्री अन्न के और भी जो अपने दलहनी फसलें हैं इनके अपन उत्पाद बना दें, उनको अपन मार्केट में बेचें तो निश्चित है कि उत्पादक संगठन को अच्छा लाभ हुई और वो लाभांश जो सदस्य किसान है उनको भी मिले।
जी, वो सभी किसानों तक पहुंचेगा। निश्चित रूप से जो लाभ है कंपनी का वो हर किसान तक उनके खाते में पहुंचेगा। और सबसे बड़ी बात एक और बता दें, लोग शेयर राशि देने में थोड़ा सा संकोच करते हैं। जब गवर्नमेंट फंडेड एफपीओ के मेंबर आपके बीच में पहुंचे, हम किसान भाइयों से मुख्य रूप से कहना चाहते हैं, तो उनसे आप जुड़िए, शेयर राशि दीजिए।
हम्म।
आपकी शेयर राशि कंपनी के अकाउंट में पूरी तरह से सुरक्षित है। जिस दिन आप चाहेंगी वो मैं ब्याज के आपको वापस की जाएगी। मैं तो किसान भाइयों से कहना चाहता हूं कि इसमें नगद का कोई प्रावधान नहीं है। कंपनी का एक अकाउंट होता है, उस अकाउंट में ही किसान को डायरेक्ट जमा करना होता है, नगद देने का कोई प्रावधान ही नहीं है।
माने जितनी भी योजनाएं रहे हैं सरकार की रहे हैं और एफपीओ के माध्यम से भी मिले, जैसे कि स्प्रिंकलर सेट, पाइप, अपने टपक सिंचाई की जो पूरा सिस्टम रहते वो मल्चिंग, ये सब अपन उपलब्ध और कम से कम दामों पे।
जी जी बिल्कुल, वो भी उपलब्ध किया जाएगा।
जो कंपनियां बाजारू कंपनियां बाहर हैं और उनसे कम दामों पे अपने ते अपन कोई भी कंपनी को उत्पाद दे सकते हैं किसान भैया को।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल। हम सभी किसानों को एक M P F S T S portal है, जहां से शासन के द्वारा अनुदान मिलता है, हम उस पर दर्ज करवाते हैं। अभी जैसे ड्रोन व्यवस्था चल रही है, तो हम अपने अभी जो हम लोगों ने एक परियोजना का एक संकल्प पत्र तैयार किया है, तो उसमें हम जैसे ड्रोन खरीदने की योजना बना रहे हैं, तो इसमें भी सरकार जैसे 20 लाख का ड्रोन है तो 5 लाख हमको जमा करना है, 15 लाख गवर्नमेंट दे रही है।
हम्म।
महत्वपूर्ण योजना और किसानों को शासन के माध्यम से उपलब्ध हो रही है, तो क्यों ना हम एफपीओ से जुड़कर से लाभ उठाएं।
बिल्कुल गुप्ता जी, और एक बात महत्वपूर्ण जा भी कहा है कि एफपीओ अपने गांव में कहा, अपन को सागर मतलब अपन को शहर तक नहीं भगने और तुरंत के तुरंत सामान मिल रहा है।
जी नहीं भगने। जी जी
और जब भी अपन को कोई भी लाभ चाहने, कोई भी योजना अपने बीच में अपने आदमी बैठे हुए हैं तो उनसे सबको अपन बता सकते हैं।
एफपीओ यानी संगठनों का संगठन, यानी गांव में 15 से 20 व्यक्ति अपनी एक संगठन इकाई बना लें और वो संगठन इकाई एफपीओ से जुड़ जाएगी। ऐसे हर गांव के संगठन जब एफपीओ से जुड़ जाएंगे तो जो संगठन का हम मुखिया बनाएंगे उस तक उस गांव के सभी किसानों को हम लाभ पहुंचाएंगे और घर बैठे किसानों को ये सुविधा हम उपलब्ध कराएंगे।
बहुत ही बढ़िया बात कहानी के माने एक गांव में दस पंद्रह लोगों ने एक समूह बना लो, ऐसे ही दूसरे गांव में बना लो और एक जगह पर ने मुख्यालय बना लो, मुख्यालय एक जगह तैयार कर लो, उतने से अपन सब व्यवस्थाएं सुचारू रूप से चला सकते हैं।
जी। जी जी। जी।
किसान भैया हरे एमे जुड़े तो किसानों के लाने बहुत ही लाभदायक बात कहा है गुप्ता जी।
जी।
और कछु खास बात करो चाहत हो आप एफपीओ के विषय में?
देखिए, जब एफपीओ के लोग जाते हैं तो किसान संदेह की दृष्टि से देखते हैं, देखना जरूरी है क्योंकि अभी तक कई एजेंसियों के माध्यम से किसान लुटता रहा है। मैं किसान भाइयों को आश्वस्त करना चाहूंगा कि जब एफपीओ के मेंबर आपके बीच में जाएं तो उनको परखें, क्या वास्तव में वो ऐसी एफपीओ संस्था से जुड़े हुए हैं जो शासकीय तौर पर संचालित है, शासकीय नीतियों के द्वारा गठित की गई है। उनको परीक्षण करने के उपरांत उनसे जुड़ें और एफपीओ से जो तमाम किस्म के लाभ हैं, इतने लाभ हैं कि अगर उनका बखान किया जाए तो घंटों तक बात हो सकती है। बहुउद्देशीय परियोजना है ये शासन की। अभी तक शासन के द्वारा किसानों को लाभ देने की बात की जा रही थी, अब किसान संगठनों के द्वारा ही किसानों के बीच में लाभ देने की बात आ रही है। किसान किसान की बात बहुत अच्छी तरह से समझते हैं और मैं आप सबसे आग्रह करूंगा कि एफपीओ नहीं है तो एफपीओ बनाएं, शासन से जुड़कर उसका लाभ उठाएं और जहां आपके क्षेत्र में एफपीओ हैं उनसे जुड़कर अपनी तरक्की करें।
बहुत ही उम्दा गुप्ता जी, आपने बड़ी बारीकी से किसान उत्पादक संगठन के बारे में जानकारी दी। हमारे किसान भैया जागरूक हैं, उनके चित्त पे बात चढ़ है, वे निश्चित आगे बढ़े और बड़े विश्वास के साथ काम कर हैं। आप हमारे स्टूडियो में पधारे, आपके लाने बहुत ही बहुत धन्यवाद।